नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है इमरान मनी और मजा में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के वीडियो में हम nine benefits of investment in equity देखने वाले हैं। मतलब इक्विटी में पैसा निवेश करने के नौ फायदे आज के वीडियो में हम समझने वाले हैं। तो इस वीडियो को आप स्टार्टिंग से लेकर एंड तक पूरा देखिएगा। चलिए फ्रेंड्स वीडियो शुरू करते हैं। फ्रेंड्स सबसे बड़ा फायदा जो है इक्विटी में निवेश करने का वो है हायर रिटर्न। आपको सबसे ज़्यादा रिटर्न इक्विटी में ही मिलता है दोस्तों, लॉन्ग टर्म में, ठीक है। अगर आप, मैं Stock Market का एवरेज रिटर्न की बात करूँ, अभी तक की हिस्ट्री में Stock Market ने जो एवरेज रिटर्न दिया है वो दिया है सत्रह परसेंट का एवरेज रिटर्न Stock Market ने अभी तक की हिस्ट्री में, ठीक है। अगर हम जो नॉर्मल जो इंडियंस हैं वो तीन एसेट्स क्लास में ज़्यादा पैसा निवेश करते हैं, वो है गोल्ड, प्रॉपर्टी और एफडी। अगर मैं इन तीनों को अगर कंपेयर करके आपको बताऊँ तो इसमें सबसे अच्छा जो निवेश है वो इक्विटी वाला निवेश है, उसमें सबसे ज़्यादा रिटर्न अभी तक बना है। अगर हम प्रॉपर्टी के निवेश की बात करें तो प्रॉपर्टी में जो रिटर्न मिलता है वो आठ परसेंट के अराउंड ही मिलता है दोस्तों, ठीक है। अगर कोई हॉट, बहुत ही प्राइम लोकेशन पे कोई प्रॉपर्टी होंगी, हॉट लोकेशन पे कोई प्रॉपर्टी होंगी तो वहाँ पे बारह तेरह परसेंट का रिटर्न मिल जाएगा। बट नॉर्मली जो प्रॉपर्टी में रिटर्न है वो आठ परसेंट का ही मिलता है। उसकी तरफ हम गोल्ड की तरफ भी देखें तो वहाँ पर भी आठ नौ परसेंट का ही रिटर्न है, ठीक है। बैंक एफडी का रिटर्न तो उससे भी कम है, बैंक एफडी छः परसेंट के करीब हमको रिटर्न दे रही है, ठीक है। तो ऐसे में आज की तारीख में सबसे अच्छा निवेश जो है वो है इक्विटी, ठीक है। चाहे हम Mutual Fund के माध्यम से निवेश करें या फिर डायरेक्ट इक्विटी में निवेश करें, तो वहाँ पे अभी तक की हिस्ट्री में सत्रह परसेंट का एवरेज रिटर्न Stock Market ने दिया है। तो सबसे पहला बेनिफिट जो है इक्विटी में निवेश करने का वो है हायर रिटर्न। हर असेट क्लास में सबसे अच्छा जो रिटर्न है वो है इक्विटी का। दोस्तों दूसरा बेनिफिट है इक्विटी में निवेश करने का वो है डिविडेंड। आपको जो रिटर्न मिलेगा वो तो मिलेगा ही, मतलब आपने कोई शेयर खरीदा है, सौ रुपये का कोई शेयर खरीदा, उसका भाव दो सौ रुपये हो गया, तो वो तो आपका मुनाफा है ही है। उसके अलावा कंपनी डिविडेंड भी देती है। डिविडेंड क्या होता है, कंपनी जब प्रॉफिट जनरेट करती है, कैश में कंपनी के पास में प्रॉफिट आता है, तो उस प्रॉफिट को कंपनी डिस्ट्रीब्यूट करती है अपने शेयर होल्डर के बीच में, ठीक है, उसे बोला जाता है डिविडेंड। तो डिविडेंड भी कंपनी देती है। अब कुछ कुछ कंपनियां होती है जो साल में दो दो बार डिविडेंड देती है, कुछ कंपनी एक बार देती है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको डिविडेंड के रूप में भी अलग से इनकम होती है जो कि आपको डायरेक्टली नॉर्मली आपके बैंक अकाउंट में डायरेक्टली जमा हो जाती है डिविडेंड की इनकम। तो ये दूसरा फायदा है इक्विटी में पैसा निवेश करने का। दोस्तों तीसरा फायदा है इक्विटी में निवेश करने का बोनस। कंपनी डिविडेंड के अलावा बोनस भी देती है, ठीक है। अब बोनस का मतलब कैसा होता है दोस्तों कि नॉर्मली जो रेशियोज में कंपनी बोनस देती है, जैसे कि one raise to one, two raise to one, मतलब एक शेयर पे एक शेयर, दो शेयर पे एक शेयर, इस रेशियो में कंपनियां डिविडेंड देती है, ठीक है। मान लो आपके पास में कोई कंपनी का शेयर है, मान लो आपके पास में कंपनी के हज़ार शेयर है, ठीक है, कोई कंपनी के, ठीक है। अब जो हज़ार शेयर आपके पास में कंपनी ने रेशियो में डिविडेंड दी, मतलब वन रेस टू वन में दी, तो इसका मतलब यह है कि आपके पास में जो हज़ार शेयर है, मतलब एक पे एक, वन रेस टू वन मतलब एक पे एक, आपके पास में एक शेयर है तो आपके दो हो जाएंगे, ठीक है। आपके पास में अगर हज़ार शेयर है कोई कंपनी के और वन रेस टू वन में डिविडेंड आया, सॉरी बोनस आया है उस कंपनी का, तो आपके हज़ार शेयर दो हज़ार शेयर हो जाएंगे। मतलब आपके पास में जो हज़ार शेयर थे पहले, अब दो हज़ार आपके डीमैट अकाउंट में दिखेंगे। हालांकि बोनस देने के बाद में होता क्या है, उस जो शेयर का भाव है वो आधा हो जाता है। मतलब वन रेस टू वन में अगर बोनस आया है, मान लो कंपनी का भाव पाँच सौ रुपये चल रहा है, ठीक है, अब अगर एक वन रेस टू वन का बोनस अगर आया है तो पाँच सौ रुपये का भाव ढाई सौ रुपये हो जाएगा, ठीक है, बट आपके शेयर डबल हो गए। तो कहने का मतलब यही है कि आपका जो वैल्यूएशन है उतना का उतना ही है, ठीक है, वैल्यूएशन नहीं बढ़ा बट आपके नंबर ऑफ शेयर बढ़ गए। तो हालांकि वैल्यूएशन उतना ही है, तो आप सोचेंगे कि इसमें मेरा फ़ायदा क्या हुआ। इसमें फ़ायदा आपका यह है कि दोस्तों ये सेंटीमेंट के लिहाज से बहुत अच्छा रहता है। कोई कंपनी डिविडेंड दे रही है that means वो एक पॉजिटिव है, ठीक है, और पॉजिटिव बात है, और सेंटीमेंट के लिहाज से वो बहुत अच्छी बात है। अगर वो कंपनी का भाव मतलब जो एडजस्ट हुआ है पाँच सौ रुपये से ढाई सौ रुपये हुआ है, आधा हुआ है आ, मतलब बोनस की वजह से, तो वापस से वो कंपनी का भाव पाँच सौ रुपये बढ़ने के चांसेस बढ़ जाते हैं, ठीक है। तो ये एक सेंटीमेंट के लिहाज से बहुत अच्छा रहता है कंपनी अगर बोनस देती है तो। तो ये हो गया तीसरा फायदा इक्विटी में पैसा निवेश करने। अब दोस्तों चौथा फायदा ये कि लिक्विडिटी, इक्विटी में लिक्विडिटी बहुत है दोस्तों। आप कभी भी अपने शेयर बेच के उसको कैश में कन्वर्ट कर सकते हो। आपके पास में कोई शेयर है, मान लो दस लाख रुपए के शेयर है, पाँच लाख रुपए के शेयर है, आप एक सेकंड में वो सारे शेयर बेच सकते हो और पूरा पैसा कैश के रूप में आप निकाल सकते हो, ठीक है। तो इतनी ज़्यादा लिक्विडिटी है Stock Market में, जबकि ये लिक्विडिटी आपको प्रॉपर्टी मार्केट में दिखाई नहीं देंगी। आपके पास में करोड़ों रुपए की अगर प्रॉपर्टी भी होंगी तो आप रातों रात उसका उसको कैश में कन्वर्ट नहीं कर सकते हो, रातों रात उस प्रॉपर्टी को बेच के कैश नहीं ले सकते हो, ठीक है, महीनों लग जाएंगे आपको सारा बेच के सारा सारी चीज़ करने में, ठीक है। बट इक्विटी में आप एक सेकंड में शेयर को बेच के पूरा पैसा कैश में कन्वर्ट कर सकते हो। हालांकि बेच तो आप एक सेकंड में दोगे बट आपके बैंक अकाउंट में पैसे आने में दो दिन लग सकते हैं, ठीक है। तो कहने का मतलब है कि लिक्विडिटी बहुत ही ज़्यादा है इक्विटी में, आप कभी भी अपने शेयर बेच के उसको कैश में कन्वर्ट कर सकते हो। अब दोस्तों पांचवा फायदा है इक्विटी में पैसा निवेश करने का, वो है डाइवर्सिफिकेशन, ठीक है। आप एक कंपनी के नहीं, आप दस कंपनी के, पंद्रह कंपनी के, बीस कंपनी के शेयर लेके अपने पोर्टफोलियो में रख सकते हो। मान लो आपने कोई बीस कंपनी के शेयर अपने पोर्टफोलियो में लेके रखे, इसका मतलब क्या है, आपने डाइवर्सिफाइड कर दिया अपने इन्वेस्टमेंट को। इसका मतलब है कि अलग-अलग बीस धंधों में, अलग-अलग बीस बिजनेसेस में आपके पैसे लगे हुए हैं, ठीक है। तो इसमें आपका जो रिस्क है वो थोड़ा सा मिनिमाइज हो जाता है दोस्तों। अब देखिए आपका पैसा सिर्फ एक कंपनी में नहीं लगा हुआ, आपका पैसा बीस कंपनियों में लगा है और बीस अलग-अलग बिजनेस करने वाली कंपनियों में लगा है। तो एक बिजनेस डूब सकता है, दो बिजनेस डूब सकते हैं, बीस के बीस बिजनेस थोड़ी ना डूब सकते हैं। तो कहने का मतलब यह है कि जब आप इस तरीके से डाइवर्सिफिकेशन करके निवेश करते हो तो कहीं ना कहीं आप अपने रिस्क को भी कम करते हो और जो आपकी जो वेल्थ बनाने की जो प्रोसेस है उसमें ये काफ़ी काम करता है कि देखिए लॉन्ग टर्म में आपको हमेशा ऐसा ही निवेश करना पड़ता है अलग-अलग जगह पे, क्योंकि आपको नहीं पता कि आगे जाके कौन सा बिजनेस ज़्यादा चलेगा और कौन सा बिजनेस कम चलेगा। इसलिए हमारा काम यही है कि हम डाइवर्सिफाइड रखें अपने पोर्टफोलियो को, अलग-अलग बिजनेस वाली कंपनियों के शेयर हमारे पोर्टफोलियो में लेके रखें और उसमें से कुछ बिजनेस अगर ख़राब भी हो गए तो हमें फ़र्क नहीं पड़ेगा, हमारा मुनाफा जरूर बनेगा। और दोस्तों छठवां फायदा है इक्विटी में पैसा निवेश करने का, वो है बीटिंग इन्फ्लेशन। इक्विटी के जो रिटर्न है वो इन्फ्लेशन को बीट करते हैं। इन्फ्लेशन अगर महंगाई दर मान लो पाँच छः परसेंट चलती है तो आपको इक्विटी का जो रिटर्न मिलता है वो बारह तेरह परसेंट तक तो हम अज्यूम करके चल सकते हैं, उतना रिटर्न मिलेगा आपको। हालांकि अभी तक की हिस्ट्री में Stock Market ने सत्रह परसेंट का एवरेज रिटर्न दिया है, बट उतना ना भी पकड़ते हम बारह तेरह परसेंट का भी रिटर्न अगर पकड़े तो ये जो महंगाई दर है उससे डबल से भी ज़्यादा का रिटर्न है, ठीक है। तो बहुत ही अच्छा रिटर्न आपको यहाँ पे मिलता है जो इन्फ्लेशन को बीट कर रहा है। और इन्फ्लेशन को बीट करना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। जब आप इन्फ्लेशन को बीट करते हो तभी आप अमीर बनते हो, ठीक है, वरना महंगाई आपका सारा पैसा खा जाएगी। देखिए एफडी में पैसा निवेश करके कोई भी अमीर नहीं बन सकता है, क्योंकि एफडी का जो रिटर्न आता है वो इन्फ्लेशन के आसपास ही आता है। जितनी महंगाई दर है उतना ही रिटर्न आपको एफडी भी दे रहा है। तो आपको आपने अगर सौ रुपये बैंक एफडी में लगाए, वो अगले साल सौ के एक सौ छः हो गए, तो वो जो चीज़ अगर आप खरीदना चाहते थे कोई सौ रुपये की, वो भी अगले साल एक सौ छः रुपये की हो जाएंगी, तो आपके पास में पैसा बचेगा नहीं। तो इसीलिए आपके पास में पैसा बचना चाहिए। महंगाई को बीट करने वाला रिटर्न आपको कमाना जरूरी है और वो इक्विटी देता है। तो सातवां फायदा है इक्विटी में पैसा निवेश करने का, सेफेस्ट इन्वेस्टमेंट। ये सेफ इन्वेस्टमेंट है क्योंकि इसके ऊपर बैठा है SEBI, Securities Exchange Board of India. SEBI जो है कि बॉस है पूरे Stock Market का, ठीक है। तो यहाँ पर आपके साथ में कोई फ्रॉड होने के चांसेस नहीं रहते हैं। यहाँ पे बिल्कुल वाइट पैसा लगता है। आप Stock Market में जो भी पैसा निवेश करोगे आपके बैंक के द्वारा ही वो पैसा निवेश होता है। आपको चेक देना पड़ेगा या ऑनलाइन ट्रांसफ़र करना पड़ेगा, बैंक ट्रांसफ़र ही आपको करना पड़ता है। यहाँ पे एक रुपये की भी कैश आप दे नहीं सकते हो, एक रुपये की भी कैश में आप Stock Market में पैसा निवेश नहीं कर सकते हो। सारे ट्रांजैक्शन चेक के थ्रू या फिर बैंकिंग ट्रांजैक्शन के थ्रू होते हैं, बैंक के द्वारा ही होते हैं, ठीक है। और ये पूरी तरीके से सेफ है दोस्तों, क्योंकि सेबी ऊपर बैठा है, सेबी पूरा मॉनिटर करता है, सारे ब्रोकर्स क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे, सेबी सब पर वॉच रखता है। तो हमें घबराने की ज़रूरत नहीं है, आपके साथ में फ्रॉड होने के चांसेस बिल्कुल कम है, बिल्कुल ज़ीरो ऐसा हम बोल के चल सकते हैं। हाँ, शेयर जो आपने लिए हैं वो शेयर का भाव कम ज़्यादा हो सकता है, बट फ्रॉड होने के चांसेस Stock Market में नहीं के बराबर है। और दोस्तों आठवां फायदा है इक्विटी में पैसा निवेश करने का, वो यह है कि इक्विटी इन्वेस्टमेंट का जो फ्यूचर है दोस्तों वो बहुत ही ज़्यादा ब्राइट है। अभी तक जो रिटर्न बना है वो बना है Stock Market ने इक्विटी में, ठीक है, अभी तक बना है, बट आगे भी बहुत अच्छा रिटर्न बनने वाला है इंडियन Stock Market में, क्योंकि दोस्तों हमारा जो इंडिया है वो डेवलपिंग कंट्री है, मतलब कंटिन्यूसली डेवलपमेंट हमारे इंडिया में हो रहा है। मतलब हमारी जो इकोनॉमी है वो डेवलपिंग इकोनॉमी है, और जो डेवलपिंग इकोनॉमी कंट्री होती है वहाँ पे Stock Market के जो रिटर्न होते हैं, इक्विटी के जो रिटर्न होते हैं वो अच्छे होते हैं, वो काफ़ी अच्छे रिटर्न मिलते हैं, क्योंकि लगातार हमारे इंडिया में डेवलपमेंट हो रहा है और यहाँ पे रिटर्न ज़्यादा बनने वाले आने वाले कुछ सालों में। अमेरिकन Stock Market में उतना रिटर्न नहीं बनेगा आने वाले पंद्रह बीस सालों में जो रिटर्न इंडियन Stock Market में बनेगा, क्योंकि इंडिया की जो इकोनॉमी है वो डेवलपिंग इकोनॉमी है और अमेरिका की जो इकोनॉमी है वो डेवलप इकोनॉमी है, वहाँ पे उतना रिटर्न नहीं बनता। आज भी अमेरिका के Stock Market में उतना रिटर्न नहीं बनता जो रिटर्न इंडियन Stock Market में बनता है। इसीलिए आज अमेरिका के लोग भी इंडिया के Stock Market में पैसा लगाते हैं। आप जो सुनते होंगे एफ I S, ठीक है, फॉरेन इन्वेस्टमेंट जो आता है हमारे इंडियन Stock Market में बहुत ज़्यादा आता है, और इतना ज़्यादा आता है कि कई बार हम ये बोलते हैं कि हमारे इंडियन Stock Market को जो लोग चला रहे हैं वो एफ I S ही चला रहे हैं, मतलब फॉरेन के लोग ही हमारे इंडियन Stock Market को चला रहे हैं। तो इतना ज़्यादा पैसा आता है फॉरेन से हमारे इंडियन Stock Market में। तो हम इंडियंस को तो लगाना ही चाहिए हमारे इंडिया के Stock Market में पैसा, क्योंकि इसका फ्यूचर बहुत अच्छा है और आने वाले पंद्रह बीस सालों में बहुत ज़्यादा रिटर्न बनने वाला है इंडिया के Stock Market में। और दोस्तों नौवां जो फ़ायदा है Stock Market में पैसा निवेश करने का वो यही है कि आप कितनी भी अमाउंट से शुरू कर सकते हो। अब कुछ लोगों को ऐसा लगता है कि Stock Market में निवेश होने की बात हो रही है तो इसमें तो लाखों रुपए लगता होगा निवेश करने के लिए, तो ऐसा नहीं है दोस्तों। आप एक छोटी सी अमाउंट से, आप हज़ार रुपये की अमाउंट से भी स्टॉक मार्केट निवेश की शुरुआत कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे कोई भी लिमिटेशन नहीं है कि आपको एक लाख रुपए निवेश करना पड़ेगा, पचास हज़ार रुपये निवेश करने का पड़ेगा, नहीं, आप मात्र हज़ार रुपये के हज़ार रुपये से भी कम में निवेश की शुरुआत कर सकते हो। हालांकि आपको पैसा बनाना है तो फिर बड़ा पैसा आपको लगाना पड़ेगा, पर शुरुआत करने की जो बात है, आप छोटी सी अमाउंट से, कम से कम अमाउंट, मिनिमम हज़ार रुपये से भी कम की अमाउंट से आप स्टॉक मार्केट में निवेश की शुरुआत कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हमने ऐसे नौ पॉइंट्स डिस्कस किए, नौ फायदे हमने समझे इक्विटी में पैसा निवेश करने के। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए, और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन जरूर प्रेस कर दीजिए। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।